जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है सुफियान और स्वागत है आप सभी का रूमर्ड स्मार्टफोन्स के एक नए एपिसोड में, जहां पर मैं आपको उन सारे स्मार्टफोन्स के बारे में ऐसे ऐसे इन्फॉर्मेशन देता हूं जो आगे चल के ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन में तब्दील हो जाते हैं, जो अभी तक लॉन्च नहीं हुए हैं। आज का हमारा टॉपिक है Xiaomi 13 Pro। ये स्मार्टफोन कैसा दिखाई देगा, इसके क्या क्या Specifications होंगे, इंडिया में कब तक लॉन्च होगा, किस प्राइस पे लॉन्च होगा, सारे इन्फॉर्मेशन बाहर आ चुके हैं, सब बताता हूँ। शुरुआत करते हैं डिस्प्ले से। यहाँ पर आपको 6.73 इंच का एक 2K resolution वाला E6 LTPO version 3.0 AMOLED display मिल जाएगा। मतलब कि सब कुछ लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के ऊपर बेस्ड है। 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट मिलेगा, 480 हर्ट्ज का touch sampling rate, Dolby Vision का भी सपोर्ट होगा, DC dimming भी होगा, PWM वाला, 1500 नीट्स का आपको पीक ब्राइटनेस देखने को मिलेगा। किस्मत अच्छी रही तो उसको और बढ़ा भी सकता है Xiaomi। और 1000 नीट्स का हाई ब्राइटनेस मोड रहेगा, 521 का PPI भी रहेगा, कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास विक्टस का स्क्रीन प्रोटेक्शन, और यहाँ पर HDR10+ अगर नहीं बताया रहूंगा तो बता दिया मैं। DCI-P3 colour gamut भी होगा, 12 बिट के कलर्स देखने को मिलेंगे। किस्मत अच्छी रही तो पक्का मिल जाएगा, नहीं तो 10 बिट के कलर्स रहेंगे। वेल, इस बार अगर आप नोटिस करोगे तो Xiaomi के जितने भी फ्लैगशिप फोन्स है, Xiaomi 12S series को देख लो, 12 बिट के कलर्स के ऊपर है। तो इस बार ये Xiaomi 13 series के भी सारे फोन्स 12 बिट के कलर्स के साथ आएंगे, जो बहुत ही औसम बात है। और यहाँ पर आपको क्वाड कर्व डिस्प्ले देखने को मिलेगा, चारों तरफ से कर्व रहेगा, बेजल लेस डिस्प्ले, छोटा सा पंच होल चिन एकदम ना के बराबर, एकदम प्रीमियम से प्रीमियम आपको लुक्स और Specifications दे रहा है Xiaomi। वैसे भी Xiaomi के नंबर सीरीज के फोन्स के यही तो खासियत होते हैं, डिस्प्ले स्पेक्स एकदम बवाल होते हैं। कैमरास की बात कर लें तो इस बार Xiaomi अपने Xiaomi 12 Pro से बहुत बड़ा जंप मारेगा। Xiaomi 13 Pro के कैमरास में बहुत बड़ा अपग्रेडमेंट करने वाला है। 50 मेगापिक्सल का आपको यहाँ पर प्राइमरी कैमरा देगा, जो Sony IMX989 camera sensor के साथ होगा। ये वही कैमरा सेंसर है जो आपको Xiaomi 12S Ultra में देखने को मिला था। सोनी का अभी तक का सबसे premium flagship camera sensor smartphones के लिए, जो अभी तक Xiaomi 12S Ultra में ही आपको अभी तक दिखाई देगा। उसके बाद अगर किस्मत अच्छी रही तो ये फोन हो जाएगा, नहीं तो बीच में कोई और फोन आ जाएगा Vivo के X90 series के। खैर जो भी हो, ये कैमरा सेंसर एकदम बवाल है भाई। OIS का भी सपोर्ट रहेगा। जो दूसरा कैमरा है वो भी 50 मेगापिक्सल का रहेगा, अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा, और तीसरा कैमरा भी 50 मेगापिक्सल का रहेगा, टेलीफोटो। सेल्फी की बात कर लें तो 32 मेगापिक्सल का सेल्फी होगा Sony IMX709 camera sensor के साथ। और ये कितना अच्छा सेल्फी कैमरा है आपको बताने की जरूरत नहीं है मेरे को। Oppo Reno 7 Pro के सेल्फी कैमरा को जाके देख लो, एकदम बवाल सेल्फी कैमरा है भाई। रात की फोटोग्राफी वीडियोग्राफी बहुत अच्छे तरीके से करता है, बहुत ही लेटेस्ट और एडवांस टेक्नोलॉजी के ऊपर बेस्ड है, सबसे बेस्ट कैमरा सेंसर्स में से ये आता है। परफॉर्मेंस की बात करते हैं, यहाँ पर आपको Qualcomm का अपकमिंग प्रीमियम फ्लैगशिप प्रोसेसर देखने को मिल जाएगा, जो 2023 के सारे प्रीमियम फ्लैगशिप फोन्स में छाया रहेगा, Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2। ये जो प्रोसेसर है 4 नैनोमीटर के टेक्नोलॉजी में बेस्ड एक ऑक्टा कोर प्रोसेसर है, Adreno 740 का GPU देखने को मिल जाएगा। और जानते हो खुशी वाली बात क्या है, इसको TSMC बना रहा है ना कि सैमसंग, तो इतना हीट नहीं करेगा, परफेक्ट प्रोसेसर आएगा, तो एकदम बहुत ही झकास आपको परफॉर्मेंस देगा। और ये जो प्रोसेसर है नवंबर के 15 से 17 तारीख के बीच में रिलीज हो जाएगा। 15 से 17 तारीख तक Qualcomm का स्नैपड्रैगन समिट चलेगा। इसी इवेंट में Qualcomm अपने नए फ्लैगशिप प्रोसेसर्स को अनवील करेगा। प्रोसेसर्स इसलिए कह रहा हूं क्योंकि एक से ज्यादा प्रोसेसर निकलेंगे, ऐसे ऐसे इंफॉर्मेशन हैं। अब अगर पता चलेगा तो टेक न्यूज़ में अपडेट करता रहूंगा। वेल ये जो प्रोसेसर है भाई प्रीमियम फ्लैगशिप प्रोसेसर है, बवाल रहेगा भाई। अल्ट्रा ग्राफिक्स पर आराम से गेमिंग कर लोगे, डे टू डे लाइफ में स्मार्टफोन रॉकेट के जैसे चलेगा, जितना चाहे उतना मल्टीटास्किंग कर लो। मेन स्पेसिफिकेशंस की बात कर ले तो यहाँ पर आपको अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने को मिल जाएगा, UFS 3.1 का स्टोरेज सपोर्ट भी मिलेगा और LPDDR5X RAM type के साथ आएगा। ऐसे ऐसे बहुत स्ट्रॉन्ग इन्फॉर्मेशन आ रहे हैं। इस बार Xiaomi 13 series के सारे फोन्स LPDDR5X RAM type के ऊपर होंगे। पता नहीं भाई काफी अच्छा होगा अगर ऐसा हो गया तो, क्योंकि 8 Gen 2 processor LPDDR5X RAM type को सपोर्ट करता है। इनफैक्ट Dimensity 9200 भी सपोर्ट करेगा, जो 8 तारीख को रिलीज हो रहा है, 8 नवंबर को। तो भाई I hope so ये नया रैम टाइप हम लोगों को देखने को मिल जाए, जो LPDDR5 RAM type का सक्सेसर है। खैर आगे बात करते हैं, यहाँ पर आपको 4800 mAh का बैटरी मिल जाएगा, 120 वॉट के सुपर फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करेगा। चार्जर बॉक्स में नहीं रहेगा, पहले ही बता देता हूं मैं, तो सैड मत हो जाना कि बॉक्स पतला क्यों है, क्योंकि भाई फ्लैगशिप फोन है और Xiaomi देगा नहीं। और यहाँ पर 50 वॉट के वायरलेस चार्जिंग का भी सपोर्ट आपको देखने को मिलेगा, 10 वॉट की रिवर्स चार्जिंग का भी सपोर्ट रहेगा। Android 13 out of the box आपको देखने को मिलेगा MIUI 14 के साथ, जो इसी महीने में रिलीज हो जाएगा कभी भी। सबसे पहले आपको Xiaomi 13 series के फोन्स में ही डेब्यू करता हुआ दिखाई देगा। 4 साल तक मेजर एंड्रॉइड अपडेट्स देखने को मिलेंगे, 5 साल तक आपको सिक्योरिटी पैच अपडेट्स देखने को मिल जाएंगे। इस बार ये Xiaomi ऐसा वादा करने वाला है, I hope so कि ऐसा वादा कर दे। डुअल स्टीरियो स्पीकर्स आपको देखने को मिलेंगे, लेकिन ये 4 यूनिट वाले होंगे और हरमन कार्डन के आपको स्पीकर्स देखने को मिलेंगे, जो भाई बहुत औसम बात है। साउंड क्वालिटी एकदम बवाल रहेगा। NFC भी मिल जाएगा, वाईफाई 6E का भी सपोर्ट रहेगा, ब्लूटूथ वर्जन 5.3 भी देखने को मिल जाएगा, IR blaster भी होगा, एडवांस VC liquid cooling भी रहेगा, XX69 motor भी रहेगा, तो नेचुरल वाइब्रेशंस होंगे, फोन एकदम ठंडा रहेगा और सारे आपको लेटेस्ट कनेक्टिविटी नेटवर्किंग फीचर्स देखने को मिल जाएंगे यहाँ पर। तो मेन स्पेसिफिकेशंस पे कोई Xiaomi कमी छोड़ा है जो इस बार छोड़ेगा। अब चलो यार बात करते हैं डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी के बारे में। तो डिजाइन क्या होगा Xiaomi 13 series का, ये हम लोगों को पता कब का चल चुका है, क्योंकि लाइव इमेजेस ही बाहर आ गए थे Xiaomi 13 और Xiaomi 13 Pro के। Xiaomi 13 Ultra एक ऑल टुगेदर नए कैमरा डिजाइन के साथ आएगा, उसका अलग ही डिजाइन होगा, वो बाहर नहीं आएगा। Xiaomi बहुत ही सिक्योरिटी टाइट करके रखा है। लेकिन अगर आप Xiaomi 13 और 13 Pro को देखोगे तो देखने में ज्यादा कुछ अच्छे नहीं लगते यार, क्योंकि ऐसा अटपटा कैमरा हाउसिंग थोड़ा सा अनप्रोफेशनल लुक देने की कोशिश करता है और लेंसेज भी अच्छे तरीके से अलाइन नहीं किए गए हैं। मतलब कि थोड़ा अगर इसमें Xiaomi और भी अपना दिमाग लगाता तो और अच्छा बन सकता था। थोड़ा सा कह सकते हो कि अनप्रोफेशनल लग रहा है। जितना अच्छा हम लोगों को Xiaomi 12S series के फोन, Xiaomi 12 series के फोन प्रीमियम लुक दे देते हैं, ये थोड़ा सा वैसा नहीं दे पा रहे हैं। थोड़ा सा यहाँ पर कह सकते हो कि मिड रेंज वाला फीलिंग आ रहा है, मिड रेंज फ्लैगशिप वाला। आजकल तो वो भी प्रीमियम दिखने लग गए हैं। लेकिन फिर भी यार आप बताओ आपको ऐसा डिजाइन देखने में कैसा लग रहा है? ये बड़ा सा कैमरा, स्क्वायर हाउसिंग और उसके अंदर में अजीबोगरीब तरीके से कैमरा सा अलाइंड है। आपको ये कैसा लग रहा है कमेंट करके बताना। देखो यार, वो सबके अपने अपने ओपिनियंस होते हैं, किसी को अच्छा लगेगा तो किसी को अच्छा नहीं लगेगा, किसी को थोड़ा अच्छा लगेगा। खैर बिल्ड क्वालिटी की बात करते हैं। यहाँ पर आपको ग्लास बॉडी देखने को मिलेगा, एल्यूमिनियम फ्रेम का सपोर्ट होगा और आगे कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास विक्टस का स्क्रीन प्रोटेक्शन मिल जाएगा। IP68 का रेटिंग भी देखने को मिलेगा। इस बार अगर IP68 मिल गया ना, मजा आ जाएगा, सही बता रहा हूँ। खैर डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी को लेकर इतने इन्फॉर्मेशन बाहर आए हैं। अब चलो यार बात करते हैं इंडियन प्राइस और अवेलेबिलिटी के बारे में। ये स्मार्टफोन कब तक इंडिया में आएगा, इसका क्या प्राइस हो सकता है, हम लोगों को वेट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। देखो यार, पहली बात, इसका जो चाइनीज लॉन्च इवेंट होगा ना, मतलब कि Xiaomi 13 series का चाइनीज लॉन्च इवेंट, ये दिसंबर में ही हो जाएगा। अगर थोड़ा सा भी लेट किया Xiaomi तो जनवरी तक तो कर ही देगा, हर बार ऐसे ही करता है। और ग्लोबल लॉन्च इवेंट की बात कर ले तो ज्यादा से ज्यादा अप्रैल तक ग्लोबल लॉन्च इवेंट हो जाएगा और उसके तुरंत बाद ही मई के आसपास तक Xiaomi 13 series के फोन आपको इंडिया में दिखाई दे देंगे। I hope so कि इस बार तीनों फोन को लॉन्च करे, Xiaomi 13, 13 Pro, 13 Ultra। केवल Xiaomi 12 Pro को लॉन्च करके रुक ना जाए इस बार। इस बार ऐसा काम ना करे Xiaomi कि भैया केवल 13 Pro launch कर दिए, बाकी सब कुछ बाद में देख लेंगे, ऐसा मत करना यार, तीनों को लॉन्च कर देना Xiaomi। तो मई के आसपास तक आपको Xiaomi 13 series के फोन इंडिया में दिखाई दे सकते हैं। और प्राइस इसका कितना होगा, अभी जो Xiaomi 12 Pro का प्राइस चल रहा है ना, एग्जैक्टली वही प्राइस मान के चलो। Xiaomi 13 Pro आपको 65 से 70 हजार रुपए के बीच में दिखाई देगा, इससे ज्यादा Xiaomi नहीं रखेगा, ये 100% कंफर्म है। कुछ अगर पता चलेगा मुझे इंडियन प्राइस अवेलेबिलिटी को लेकर इन्फॉर्मेशन, मैं आपको टेक न्यूज में बताता रहूंगा। चलो यार, विद that being said हम लोग इस वीडियो को यहीं पे खत्म करते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दो, और अगर मुझसे आप बात करना चाहते हो, मैं आपको इंस्टाग्राम ट्विटर पे मिल जाऊंगा @realsufiyankhan। और हमेशा अपना ख्याल रखो, खुश रहो। जय हिंद, वंदे मातरम।